किसान साथियों, 1 अक्टूबर 2020 को मैंने एक वीडियो बनाई थी ताइवान पिंक की कटिंग के ऊपर। उसका नंबर था 182। आप उस वीडियो को एक बार थोड़ा सा शुरू में अवश्य देखें। 14 फरवरी को मैं अपने इन्हीं पौधों में खाद लगवा रहा था, तो मैं अब खाद पौधे के दोनों ओर, दाईं ओर और बाईं ओर, जो लाइन है लाइन के दोनों ओर थोड़ा सा गड्ढा कराकर, लगभग 1 से 1.5 फीट दूर दोनों तरफ थोड़ा गड्ढा कराकर उसमें खाद रखवाता हूँ और फिर मिट्टी से ढकवा देता हूँ और उसके बाद पानी देता हूँ। जब मेरे सहायक खाद लगा रहे थे तो मैं वहाँ पर घूम रहा था। अमूमन जब इस तरह का कार्य होता है तो मैं अपने फार्म पर ही रहता हूँ और उसका बारीकी से निरीक्षण करता हूँ। अचानक मैंने क्या देखा कि जैसे ही उसने फावड़ा चलाया तो एक जड़ कटकर हाथ में आ गई। जैसे ही मेरी नज़र उस जड़ पर पड़ी तो मेरा माथा ठनक गया और मुझे लगा कि इस पौधे में कुछ गड़बड़ है। अगर ऊपर से देखते तो पौधे में कोई खास फर्क नहीं लगता था। अगर बहुत ध्यान से देखोगे तो ऐसा लगता है कि जैसे पौधा स्ट्रेस में आया हुआ हो। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नेमाटोड की। ये ताइवान पिंक के पौधे हैं जो मैंने एक नर्सरी से सहारनपुर से लिए थे और 20 फरवरी 2020 को मैंने इनकी प्लांटेशन की थी। ये लगभग 63 पौधे हैं मेरे पास में और 3 लाइनों में दूसरे पौधे भी हैं, जो एक और ताइवान पिंक के ग्राफ्टेड पौधे भी हैं और उसमें थाई पिंक भी हैं और उसमें वहाँ पर VNR के पौधे भी हैं। तो स्वागत है नेमाटोड का अमेजिंग किसान के फार्म में और मेरी जद्दोजहद कि मैं इस नेमाटोड का ऐसा इलाज ढूंढ कर रहूँगा कि इससे अधिक सफलता अभी तक किसी को नहीं मिली होगी, चाहे आप कितनी भी महंगी से महंगी दवाई प्रयोग। साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में और मैं हूं अनिल कुमार त्यागी। आगे बढ़ने से पहले आइए मैं आपको ये एक छोटी सी वीडियो दिखाता हूं जो मैंने उस वक्त ली थी जब हमने इनकी जड़ों को निकाला था।
साथियों, इस पेड़ को देखिए, ये मेरे एक साल के पेड़ हैं जो ताइवान पिंक हैं। ये मैं सहारनपुर से एक नर्सरी में से लाया था और ये देखिए, कल खाद लगाते समय मुझे इसकी जड़ दिखाई दी और ये आप देखिए, ये इसमें नेमाटोड आ गया है। ये देखिए, अभी मैंने 3 पेड़ों में जड़ें खुदवाई हैं। इसका सैंपल मैं भेजूंगा अभी टेस्ट के लिए और फिर इसमें दवाई लगवाऊंगा। और ये देखिए, फिर इसमें कम है, अभी शुरुआत है। ये देखिए नेमाटोड की, इसमें भी है। तो इनका मैं सैंपल टेस्ट कराऊंगा। तो सैंपल क्यों टेस्ट कराऊंगा मैं इसका, कि इसमें कहीं फंगस तो नहीं है इसके साथ में। ये देखिए इसमें नेमाटोड नहीं है, ये मैं दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल साफ है इस पौधे में। और देखते हैं कुछ पौधों में है, इसमें भी शुरुआत है, बस अभी नेमाटोड की शुरुआत है। पौधे पर असर नहीं है। देखिए एक अमरूद भी लगा हुआ है, पौधा बिल्कुल स्वस्थ है और ये शुरुआत है।
किसान साथियों, आपने नीमाटोड के लिए बहुत सी दवाइयों का नाम सुना होगा, जिनमें वेलम प्राइम बायर की है, बहुत महंगी दवाई है और इसकी परसेंटेज कार्य करने की सब दवाइयों से अधिक है। एक निमिट्स है अदामा की, वो भी दवाई अच्छी है। एक निस्टोड है मेघधनुष बायो फर्टिलाइजर की, इसके रिजल्ट कुछ जगह पर बहुत अच्छे मिले हैं, लेकिन इसका प्रतिशत 70 से 80% तक ये सफल पाई गई है। किसान साथियों, सबसे सस्ती दवाई है नीमाटोड की कार्बोफुरान। अगर आप सही तरीके से इसका इस्तेमाल करें तो आप इसको रोक सकते हैं। किसान साथियों, एक और दवाई है जो एक कंपनी की है और जो बायो दवाई है और जिसको मैंने देखा है कि कई किसानों ने इसको प्रयोग किया है और उसकी सफलता मिली है, मैं उसके बारे में भी बात करूंगा। किसान साथियों, मुझे काफ़ी किसानों के फ़ोन आते रहते हैं कि मेरे को निस्टोड ली और मुझे इसका फ़ायदा नहीं हुआ, मैंने निस्टोड ली मुझे इसका फ़ायदा हुआ, मैंने निमिट्स ली जी मुझे इससे फ़ायदा नहीं मिला, मैंने वेलम प्राइम भी ली और मुझे इससे फ़ायदा नहीं मिला। सुनता रहता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, ना मैं प्लांट पैथोलॉजिस्ट हूँ, ना मैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट हूँ, ना मैंने बायोलॉजी 10वीं तक ही पढ़ी है, लेकिन दिमाग से वैज्ञानिक हूँ। किसान साथियों, मैंने इन सब किसानों से बात की अच्छी तरह और मैंने एक प्रण किया कि मैं इस नीमाटोड की जो इलाज है इसका ऐसा तोड़ ढूंढ कर रहूंगा जो सबसे अधिक कारगर होगा। लेकिन समस्या क्या है, थोड़ी सी चर्चा इसमें आपको एक उदाहरण देता हूं। आपके शरीर में आपको बुखार आ गया, आप नीम हकीम के पास जाते हैं और वो आपको क्रोसिन दे देता है और आपका बुखार उतर जाता है। दूसरे दिन फिर आप जाते हैं, कहते जी बुखार फिर आ गया मेरे को, वो फिर क्रोसिन दे देता है। उसके बाद वो एंटीबायोटिक शुरू करता है और जब बुखार धीरे धीरे आपका नहीं कंट्रोल में आता तब आप किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाते हैं। उस डॉक्टर की सोच पूरी तरह वैज्ञानिक है, चूंकि उसको वो पढ़ाया गया है। जो पहले वाला डॉक्टर था वो केवल अनुभव के आधार पर आपको बता रहा था।
उसने सब सिम्टम्स देखने के बाद उसके कुछ टेस्ट कराए और पता चला कि उसके शरीर में कोई अल्सर है या ये एक किसी और कारण से बुखार आ रहा है, कोई और बीमारी है, और वो उसका इलाज करता है और उसका बुखार ठीक हो जाता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए जब हम अनुसंधान करते हैं, रिसर्च करते हैं, कोई अपनी थीसिस लिखते हैं, पीएचडी के लिए कराते हैं, तो एक शब्द आता है हाइपोथेसिस। इसका हिंदी में अर्थ होता है परिकल्पना, कि जो कार्य आप करने जा रहे हैं वो परिकल्पना क्या है। मैंने ये हाइपोथेसिस बनाई कि जब आपके पौधों में नीमाटोड आता है और इन 4 या 5 दवाई में से कोई भी प्रयोग करते हैं तो नीमाटोड 100% खत्म होता है। लेकिन जो पौधे नहीं ठीक हो पाते, जिनमें जड़ें नई जड़ों का विकास नहीं होता, समस्या कुछ और है। ये थी मेरी परिकल्पना कि जब कोई परिकल्पना करते हैं तो उसमें कहते हैं कि ये नकारात्मक होगी या सकारात्मक होगी। अगर मेरी बात सही है तो मैं कहूँगा कि ये मेरी परिकल्पना सकारात्मक है, और अगर वो सकारात्मक निकली तो आपका अनुसंधान सही निकल जाएगा। अगर नकारात्मक निकली तो आपने कहा कि नहीं, जो आपकी परिकल्पना थी वो गलत। किसान साथियों, जब मैंने कुछ किसानों से बात की तो 2-3 किसान मुझे ऐसे मिले, उन्होंने कहा हाँ त्यागी जी हम आपकी हेल्प करेंगे। मैंने उनसे कुछ नहीं मांगा, मैंने पैसे नहीं मांगे, मैंने कुछ नहीं मांगा, मैंने कहा कि मैं आपका सहयोग चाहता हूँ। किसान साथियों, उनमें से एक किसान है सुनील यादव, जो नेवी में काम करते हैं और वो एनडीआरएफ में भी डेपुटेशन पर रहे हैं। बहुत कर्मठ आदमी है, आप सोच सकते हो कि फौज का आदमी कितना डिसिप्लिन वाला होता है। किसान साथियों, वो हरियाणा के रहने वाले हैं और उनके पौधों में नीमाटोड आया और ये कहा गया कि ये नर्सरी से आया है। कोई बात नहीं, चलो कहीं से भी आया हो, अभी हम उस पर चर्चा नहीं करते। किसान साथियों, उन्होंने मुझे बताया कि त्यागी जी मैंने वेलम प्राइम भी प्रयोग की पहले, उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने निस्टोड भी लगाई, उससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और अंत में वो पौधे मुझे उखाड़ कर फेंकने पड़े। कितनी दुख की बात है लोगों के लिए। मुझ पर कुछ किसानों ने, जो नीम हकीम की तरह काम करते हैं और जो कुछ ग्रुप में काम करते हैं, उन्होंने ये आरोप लगाया कि जो आपने निस्टोड दवाई का प्रचार शुरू किया है कि ये वहाँ पर कामयाब है जहाँ पर वेलम प्राइम पहले लगाई हुई थी और जड़ें उसी के अनुसार निकलती है। लेकिन इनके यहाँ ऐसा नहीं हुआ। ये तो हुआ एक केस। दूसरा केस क्या हुआ, एक और जगह मिला, वहाँ पर बहुत पौधे थे, लगभग आप समझे 10-12 हज़ार पौधे थे ताइवान पिंक के। वहाँ पर सभी में नीमाटोड आया हुआ था। किसान साथियों, वहाँ पर मेरे 3 प्रयोग चल रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि मैं उन तीनों प्रयोग में सफल होऊंगा।
अब बात करते हैं अपने खेत की, आइए यहां पर चलते हैं। किसान साथियों, इनमें मैंने क्या ट्रीटमेंट किया आज मैं उसकी बात नहीं करूंगा, उसके लिए मेरे इस वीडियो का अगला भाग आपको देखना होगा। मेरी जो परिकल्पना थी वो ये थी कि जब भी पौधों में आपके नेमाटोड आता है, अगर आपको शुरू में ही पता चल गया, आप कोई भी दवाई लगाइए वो कारगर होगी। लेकिन अगर आप उसकी जड़ें देखेंगे, अगर आपको देर हो गई, 6 महीने की देरी हो गई और आपको बाद में पता चला, तो आप उसकी जड़ों के देखेंगे तो उनमें कालापन आ जाता है और जड़ें सड़ जाती है। क्योंकि नेमाटोड का प्रकोप गर्मी शुरू होने के साथ ही होता है और आपको पता चला सर्दियों में जाकर, तो क्या होगा कि 6 महीने बीत चुके और नेमाटोड ने जड़ें बिल्कुल खत्म कर दिया। इसके साथ साथ जब वहां पर नेमाटोड का प्रकोप हो जाता है और आप धीरे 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 ये जो है ना सड़ने लगता है, जब जड़ खत्म हो जाएगी, इसे खाने को कुछ नहीं मिलेगा, तो ये अपनी मौत ही लगभग मरने के लिए तैयार होता है। और उस समय इस पर फंगस का अटैक होता है और ये फंगस उन जड़ों को इतना सड़ा देती है, इतना सड़ा देती है कि ये डिपेंड करता है कि वहां पर कौन सी फंगस है। अब आपको जब पता चला नेमाटोड की दवाई है, किसी भी नीम हकीम के पास आप गए, उसने देखकर कहा कि हाँ ये नेमाटोड है, गांठ से आपको पता चल जाता है, और आपने ली, उसमें वेलम प्राइम डाल दी या कार्बोफुरान डाल दी। क्या आपने कभी ये टेस्ट कराया है कि दवाई डालने के बाद वहां पर नेमाटोड है या नहीं है? यह है मेरा पहला सवाल आप सब लोगों से। आप सब लोग किसी भी दवाई का प्रयोग करें तो उसे करने के 15 दिन बाद एक बार उस जड़ में फिर देखें कि क्या वहां पर नेमाटोड है या नहीं है। यह है मेरा पहला सवाल। मेरी जो परिकल्पना है वहां पर 95% तक नेमाटोड खत्म हो जाएगा। अब पौधे में जड़ें क्यों निकल रही? क्योंकि वहां पर फंगस है और फंगस का इलाज जब तक हम नहीं करेंगे तब तक आपने नेमाटोड की कितनी भी दवाई डाली है वहां पर नई जड़ें नहीं निकलेंगी, और जब तक नई जड़ें नहीं निकलेंगी पौधा न्यूट्रिएंट्स को ग्रहण नहीं कर पाएगा, और जब तक पौधा न्यूट्रिएंट्स को ग्रहण नहीं पड़ेगा उसकी बढ़वार नहीं होगी। किसान साथियों, ये था मेरी परिकल्पना का आधार और इसमें मुझे सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। सूरज उग रहा है, उसे थोड़ा ऊपर आने की बात है। किसान साथियों, जब मुझे इसका 15 फरवरी को पता चला तो मैंने 16 तारीख को अपने मित्र नावेद शेख से बात की इसके बारे में कि मैं क्या करूं, मुझे दवाई लगानी है, दवाई आने में समय लगेगा और मेरे पास इतना नहीं है, मैं इन्हें तुरंत कोई रिलीफ देना था। उन्होंने कहा कि त्यागी जी, सबसे पहले इस पे 4 ग्राम प्रति पौधा, चूंकि पौधे 1 साल के थे, कार्बनडीज और 2 ml 1% वाली क्लोरोपाइरोफास की ड्रिंचिंग करिए। मैंने ड्रिंचिंग कर दी।
और किसान साथियों, जब मैंने 4 मार्च को दवाई लगाई तो मुझे उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट दिखाई दिया। पौधे की पत्तियों में कल्ले फूट रहे थे और चल रहे थे, लेकिन नेमाटोड था। 16 तारीख को मैंने वहां से जड़ें ली और वो जड़ें लेकर मैंने उसके साथ मिट्टी भी ली और प्रयोगशाला में भेजी। वहां पर मैंने 2 टेस्ट कराए, एक कराया नेमाटोड का और एक कराया फंगस का। किसान साथियों, नेमाटोड के टेस्ट के लिए कोई भी पैसा नहीं लगता। उसमें नेमाटोड मिला, ये देखिए इसकी स्लाइड आप लोग स्वयं देख लीजिए। उसमें मुझे मेरे यहाँ 2 तरह की फंगस मिली। उसमें 2 स्पेसीज फ्यूजेरियम फंगस के मिले और एक स्पेसीज एस्परजाइलिसिस का मिला। किसान साथियों, जब तक आप इन दोनों फंगस का इलाज नहीं करेंगे, आप कोई भी दवाई डाल लीजिए, आपका पौधा 90% खत्म ही होगा। ये है मेरी परिकल्पना का आधार और मैं इसमें सक्सेस होकर ही रहूंगा, ये है मेरा विश्वास। 2 से 5% मैं भगवान के ऊपर भी छोड़ता हूं, कुछ कारण हो सकते हैं कि ऐसा हो जाए, लेकिन अगर ये हुआ तो दवाई आप कोई भी प्रयोग करिए, लेकिन आपको फंगस की देखभाल अवश्य करनी पड़ेगी। किसान साथियों, मैं आपको फंगस की स्लाइड भी दिखा रहा हूं जो फंगस मिली है, और मैं आपको ये नेमाटोड की स्थिति भी दिखा रहा हूं। इसके बाद जब 4 मार्च को मैंने दवाई लगाई और उसके बाद 15 दिन बाद मुझे पौधे चेक करने हैं, मैं उन पौधों को भी दिखाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि मैंने क्या दवाई दी और किस प्रकार दी और उनमें क्या फ़र्क आया। उसके बाद मैं इस दवाई को 10 दिन बाद एक बार फिर लगाऊंगा और उस 10 दिन के बाद, यानी पहली दवाई लगाने के 25 दिन के बाद मैं इसमें से जड़ निकालूंगा, मिट्टी निकालूंगा और उनका फिर टेस्ट कराऊंगा और तब आपको बताऊंगा कि ये है स्थिति, इसमें फंगस की ये स्थिति है, इसमें नेमाटोड की ये स्थिति है और पौधे की ये स्थिति है। बने रहिए तब तक मेरे साथ, विश्वास करिए विज्ञान पर। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।